स्वागत है बच्चों आपके अपने YouTube channel today's dawn education में। प्यारे बच्चों, आज हम सॉल्यूशन देखने वाले हैं आपके हिंदी विषय के चैप्टर नंबर 17 का, जिसका नाम है सांस सांस में बांस। तो आज हम इस चैप्टर के ncert solutions को देखेंगे और इससे पहले कि इस वीडियो को शुरू किया जाए, मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं, अगर आपने इससे पहले की वीडियोस को नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जा कर के आप उन सारे वीडियोस को देख सकते हैं, और या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वहाँ पे लिंक दिया गया है, उससे भी आप उन सारे वीडियोस तक पहुँच सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट लिखना बिल्कुल ना भूलें कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा बांस काटा जाता है और क्यों? या बांस को बूढ़ा कब कहा जा सकता है? बूढ़े बांस में कौन सी विशेषता होती है जो युवा बांस में नहीं पाई जाती? इसका आंसर देखते हैं। आंसर है, 1 से 3 साल की उम्र वाले बांस बूढ़े बांस कहलाते हैं। ये सख्त होते हैं, इसलिए आसानी से टूट जाते हैं। इसके विपरीत युवा बांस लचीला होता है, ये आसानी से नहीं टूटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, बांस से बनाई जाने वाली चीज़ों में सबसे आश्चर्यजनक चीज़ तुम्हें कौन सी लगी और क्यों? इसका आंसर है, वैसे तो बांस से विभिन्न तरह की चीज़ें बनती हैं, जैसे टोकरी, चटाई, बर्तन इत्यादि, पर उनसे बनी हुई विभिन्न आकृतियों वाली टोकरियों, टेबल लैंप आश्चर्यजनक लगते हैं। ओके, आगे देखते हैं। बांस से बत्तख, चिड़िया जैसी टोकरियां बहुत सुंदर लगती हैं। वो आकृतियां इतनी सजीव होती हैं कि विश्वास करना मुश्किल होता है। उसी प्रकार बांस से बने टेबल लैंप भी विभिन्न आकारों के होते हैं। कोई चकोर तो कोई गोल तो कोई अंडाकार होता है। इस तरह हाथों से बनी हुई बांस की बुनाई आश्चर्यजनक व सही में सम्मान देने योग्य है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड पे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, बांस की बुनाई मानव के इतिहास में कब आरंभ हुई?
इसका आंसर है, कहा जाता है मानव और बांस की बुनाई का रिश्ता तब से आरंभ माना जाता है जब से मनुष्य ने भोजन इकट्ठा करना शुरू किया। इसके लिए उसको सामान रखने के लिए एक छोटी टोकरी की आवश्यकता रही हो। ये भी हो सकता है उसने ये प्रेरणा चिड़िया के घोंसले से प्राप्त की हो और उसी से ये बुनाई सीखकर बुनाई करना आरंभ किया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, बांस के विभिन्न उपयोगों से संबंधित जानकारी देश के किस भूभाग के संदर्भ में दी गई है? एटलस में देखो। तो चलिए हम इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है, पाठ में उत्तर पूर्वी स्थानों के 7 राज्यों के बारे में बताया गया है। यहाँ पर बांस का बहुत प्रयोग होता है। इसमें विशेष तौर पर उत्तर पूर्वी स्थान के एक क्षेत्र नागालैंड की बात की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांस के कई उपयोग इस पाठ में बताए गए हैं, लेकिन बांस के उपयोग का दायरा बहुत बड़ा है। नीचे दिए गए शब्दों की मदद से तुम इस दायरे को पहचान सकते हो। संगीत, मच्छर, फर्नीचर, प्रकाशन। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं हम। आंसर है इसका संगीत, बांस के बने वाद्य यंत्र, मच्छर, मच्छरदानी के बांस, फर्नीचर, फर्नीचर के बांस यानी बांस के बने फर्नीचर, प्रकाशन, बांस का बुरादा किताब या कागज बनाने के लिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस लेख में दैनिक उपयोग की चीजें बनाने के लिए बांस का उल्लेख प्राकृतिक संसाधन के रूप में हुआ है। नीचे दिए गए प्राकृतिक संसाधन से दैनिक उपयोग की कौन कौन सी चीजें बनाई जाती हैं? तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है दैनिक उपयोग की चीज़ें कौन कौन सी बनाई जाती हैं। तो आइए देखते हैं। प्राकृतिक संसाधन है चमड़ा, और दैनिक उपयोग की वस्तुएं से क्या बनती हैं? जूता, बेल्ट और बैग। और किस तरह बनाई जाती हैं तो इसकी विधि देखते हैं। चमड़े को मोची द्वारा पहले आकार दिया जाता है, फिर उसे विभिन्न टुकड़ों में काटा जाता है। इन टुकड़ों को मशीनों की सहायता से आपस में जोड़ा जाता है। इन्हें सुंदर बनाने के लिए इसमें सिलाइयाँ लगाई जाती हैं, तब जाकर विभिन्न प्रकार के जूते बनते हैं। ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। प्राकृतिक संसाधन है घास के तिनके। तो इससे क्या बनता है? झाड़ू और खिलौने। बनता कैसे, इसकी विधि को देखते हैं। इससे झाड़ू बनाने के लिए सबसे पहले बड़ी बड़ी घासों के तिनकों को इकट्ठा कीजिए। जब ये इकट्ठी हो जाए तो इन्हें किसी की सहायता से बांध लीजिए। बस आपकी घास की झाड़ू तैयार है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आपके बुक के पेज नंबर 123 पे दिया हुआ है। देखते हैं क्वेश्चन को। जिन जगहों की सांस में बांस बसा है, अखबार और टेलीविज़न के ज़रिए उन जगहों की कैसी तस्वीर तुम्हारे मन में बनती है? तो इसका आंसर देखते हैं। हमें लगता है कि वहाँ दूर दूर तक बांस ही बांस उगा होगा। वहाँ लोग समूहों में बांस से सामान बना रहे होंगे। उनके घर की प्रत्येक वस्तु बांस से बनी होगी। उनके घर, बर्तन, व्यंजन सबके अंदर बांस का प्रयोग होता होगा। यह कल्पना हमें रोमांचित कर देती है। मुझे वहाँ जाने का मन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस पाठ में कई हिस्से हैं जहाँ किसी काम को करने का तरीका समझाया गया है। जैसे छोटी मछलियों को पकड़ने के लिए इसे पानी की सतह पर रखा जाता है, फिर धीरे धीरे चलते हुए खींचा जाता है। बांस की खपच्चियों को इस तरह बांधा जाता है कि वे शंकु का आकार ले लें। इस शंकु का ऊपरी सिरा अंडाकार होता है, निचले नुकीले सिरे पर खपच्चियाँ एक दूसरे में गुंधी हुई होती हैं। इस वर्णन को ध्यान से पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर अनुमान लगाकर दो। यदि अंदाजा लगाने में दिक्कत हो तो आपस में बातचीत करके सोचो। तो कौन कौन सा पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है, तो फर्स्ट पॉइंट को देखते हैं। बांस से बनाए गए शंकु के आकार का जाल छोटी मछलियों को पकड़ने के लिए ही क्यों इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है, छोटी मछलियां अपने आकार के कारण सरलतापूर्वक जाल से निकल जाती हैं। इसके विपरीत यदि किसी चौड़े जाल में रखा जाएगा तो वे उछल के बाहर आ जाएंगी। शंकु के आकार के जाल में से पानी सरलता से निकल जाता है। मछलियां इसके छिद्रों से बाहर नहीं जा पाती हैं। यह थोड़ा गहरा होता है, अतः मछली इसके तल में रह जाती हैं और उछलकर बाहर नहीं जा पाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, शंकु का ऊपरी हिस्सा अंडाकार होता है तो नीचे का हिस्सा कैसा दिखाई देता है? इसका आंसर देखते हैं। शंकु का ऊपरी हिस्सा अंडाकार होता है तो नीचे का हिस्सा नुकीला होता है। यह एक त्रिभुज के समान दिखाई देता है, यानी वी इस चिन्ह के समान दिखाई देता है। ये वी बना हुआ है, इस चिन्ह के समान दिखाई देता है। नेक्स्ट पॉइंट को देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, इस जाल से मछली पकड़ने वालों को धीरे धीरे क्यों चलना पड़ता है? तो इसका आंसर देखते हैं हम।
इसका आंसर है, इस तरह धीरे धीरे चलकर जाल को खींचा जाता है, मछलियां जाल में फंस जाती हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्या है? हाथों की कलाकारी, घंघोर बारिश, बुनाई का सफर, आड़ा तिरछा, डलियानुमा, कहे मुताबिक, इन वाक्यांशों का वाक्य में प्रयोग करो। तो चलिए इसको हम वाक्य में प्रयोग करते हैं। आंसर देखते हैं इसका। हाथों की कलाकारी, तुमने बहुत सुंदर मेजपोश बनाया है, तुम्हारे हाथों की कलाकारी को मानना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है घंघोर बारिश, आज दिल्ली में घंघोर बारिश हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट है बुनाई का सफ़र, मेरी बुनाई का सफ़र 20 साल पुराना है। नेक्स्ट पॉइंट है आड़ा तिरछा, ढंग से बनाओ, ये क्या आड़ा तिरछा बना रहे हो। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं डलिया नुमा, मेरे पास डलिया नुमा बर्तन है। कहे मुताबिक, गोविंद को मेरे कहे मुताबिक चलना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनावट शब्द बुन क्रिया में आवट प्रत्यय जोड़ने से बनता है। इसी प्रकार नुकीला, दबाव, घिसाई भी मूल शब्द में विभिन्न प्रत्यय जोड़ने से बने हैं। इन चारों शब्दों में प्रत्ययों को पहचानो और उनसे तीन तीन शब्द और बनाओ। इन शब्दों का वाक्यों में भी प्रयोग करो। तो शब्द कौन कौन से हैं? बुनावट, नुकीला, दबाव और घिसाई। इसका आंसर देखते हैं। बुनावट, इसमें हमने आवट प्रत्यय को जोड़ा है, बुन में आवट प्रत्यय को जोड़ा है तो क्या बना है? बुनावट। और ऐसे ही एक वर्ड हो जाएगा सजावट और बनावट। ओके, मिलावट। नेक्स्ट है नुकीला, तो इसमें कौन सा प्रत्यय जोड़ेंगे हम? इसमें ईला प्रत्यय जोड़ेंगे तो ये नुकीला बनेगा। और भी इसके नए शब्द बने हैं जैसे ईला प्रत्यय वाले रंगीला और सजीला। नेक्स्ट है दबाव, इसमें आव प्रत्यय को जोड़ा गया है तो ये बना है दबाव। और इसके नए शब्द और कौन कौन से हैं? चुनाव और सुझाव। नेक्स्ट है घिसाई, तो घिसाई में आई प्रत्यय को जोड़ा गया है तो घिसाई बना है। और इसके नए शब्द और हैं तो वो है पढ़ाई और भलाई, इसमें आई प्रत्यय को जोड़ा गया है। नेक्स्ट है जो आपकी बुक के पेज नंबर 124 पे दिया हुआ है। तो आइए इस क्वेश्चन को देखते हैं। नीचे पाठ से कुछ वाक्य दिए गए हैं। पहला है, वहाँ बांस की चीज़ें बनाने का चलन भी खूब है। दूसरा है, हम यहाँ बांस की एक दो चीज़ों का ही जिक्र कर पाए हैं। मसलन आसन जैसी छोटी चीज़ें बनाने के लिए बांस को हर एक गठान से काटा जाता है। खपच्चियों से तरह तरह की टोपियां भी बनाई जाती हैं। रेखांकित शब्दों को ध्यान में रखते हुए इन बातों को अलग अलग ढंग से लिखो। तो चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं।
आंसर है इसका, बांस की चीज़ें बनाने का चलन भी खूब वहाँ खूब है। बांस की चीज़ें बनाने का चलन भी वहाँ खूब है। नेक्स्ट है, हम जिक्र ही बांस की एक दो चीज़ों का कर पाए। नेक्स्ट है, हर एक गठान से बांस को काटा जाता है, मसलन आसन जैसी छोटी चीज़ें बनाने के लिए। नेक्स्ट है, तरह तरह की टोपियां भी खपच्चियों से बनाई जाती हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तर्जनी हाथ की किस उंगली को कहते हैं? तर्जनी हाथ की किस उंगली को कहते हैं? बाकी उंगलियों को क्या कहते हैं? सभी उंगलियों के नाम अपनी भाषा में पता करो और कक्षा में अपने साथियों और शिक्षक को बताओ। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है, हिंदी में सभी उंगलियों के नाम कुछ इस प्रकार हैं, जैसे अंगुष्ठा यानी अंगूठा, तर्जनी अंगूठे के साथ वाली उंगली, मध्यमा यानी बीच वाली उंगली, अनामिका जिसमें सगाई की अंगूठी पहनाई जाती है, ओके, जो सबसे छोटी उंगली के पास होती है वो वाली उंगली, कनिष्ठा यानी सबसे छोटी उंगली। और अगर आप की भाषा कुछ अलग है और अपनी भाषा में आप इन उंगलियों के नाम को जानते हैं तो आप अपनी कॉपी में इसको भी नोट कर सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 4, अंगुष्ठा, तर्जनी, मध्यमा, अनामिका, कनिष्ठा, ये पांच उंगलियों के नाम हैं। इन्हें पहचान कर सही क्रम में लिखो। जैसा अभी हमने देखा है वैसे ही है ये भी। जैसे अंगुष्ठा यानी अंगूठा, तर्जनी अंगूठे के साथ वाली उंगली, मध्यमा यानी बीच वाली उंगली, अनामिका यानी जिसमें सगाई की अंगूठी पहनाई जाती है या सबसे छोटी उंगली के पास वाली उंगली, या कनिष्ठा यानी सबसे छोटी उंगली। तो ये रहा आपका आज का लास्ट क्वेश्चन। और ये सिर्फ ना आज की सिर्फ लास्ट क्वेश्चन है, बल्कि आपके इस हिंदी विषय का जो है यहाँ पे पूरा का पूरा ncert सॉल्यूशन दे दिया गया है और आज आपका ये लास्ट चैप्टर था। ओके, तो I am sure ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और न केवल ये वीडियो बल्कि वो सारे वीडियोस फर्स्ट चैप्टर से लेकर लास्ट चैप्टर तक के वो आपको पसंद आए होंगे। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है, वहां से आप उन सारे वीडियोस को देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक बाकी सारे सब्जेक्ट्स के वीडियोस को नहीं देखा है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के उन सारे वीडियोस को सीरियल वाइज देख सकते हैं। तो चलिए अब फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए कीप लर्निंग, बी कनेक्टेड और देखते रहिए Today's Dawn education.